अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पर वेलकम कहती हूँ। हम जो टॉपिक आज के लेक्चर के अंदर कवर करने जा रहे हैं उसका नाम है Gabriel Garcia Marquez as writer. हम लोगों ने Gabriel Garcia Marquez कौन थे, उनका राइटिंग स्टाइल कैसा था, उनके इम्पोर्टेंट थीम्स, उनके इम्पोर्टेंट वर्क्स, इन सब टॉपिक्स को आज के लेक्चर के अंदर कवर करना है। और आज का लेक्चर सुन के हमारा जो ये रिस्पेक्टिव राइटर है उसके ऊपर अच्छे से कमांड हो जाएगा, क्योंकि हमने आगे इनके वर्क्स पढ़ने जैसा कि 100 इयर्स ऑफ सॉलिट्यूड और उसके अलावा love in the time of cholera, यानी कि इनके डिफरेंट वर्क्स को हमने डिस्कस करना है। तो उन वर्क्स को अंडरस्टैंड करने के लिए हम लोगों को पहले राइटर पे ग्रिप होना ज़रूरी है। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हमारा जो राइटर है हम उसको करते हैं शुरू। Gabriel Garcia Marquez, इनकी बर्थ डेट है 1927 6 मार्च और डेथ डेट है 2014। इनकी एक ख़ास बात, वो ख़ास बात यह है कि इन्होंने जो अपनी वर्क्स प्रोड्यूस किए वो मोस्टली स्पेनिश राइटिंग में थे, यानी कि इन्होंने अपनी नेटिव लैंग्वेज को यूज़ करते हुए अपने वर्क्स को प्रोड्यूस किया। और फर्दर मोर इनकी जो जितनी भी लिटरेरी प्रोडक्शन थी उनको मल्टीपल लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट किया गया। एनी हाउ, ये एक पोस्ट कॉलोनियल राइटर थे, एक ऐसे राइटर जिन्होंने एब्रोगेशन की टेक्निक को यूज़ किया। एब्रोगेशन का मतलब क्या होता है? Total rejection of English language, यानी कि इन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज को रिजेक्ट करके अपनी स्पेनिश लैंग्वेज को लेकर उसी लैंग्वेज के अंदर अपने लिटरेरी वर्क्स को प्रोड्यूस किया था। और इसके अलावा ये एक कोलम्बियल, कोलम्बियन नॉवलिस्ट थे, शॉर्ट स्टोरी राइटर भी थे, स्क्रीन राइटर भी थे और जर्नलिस्ट भी थे। इनको इनकी राइटिंग की बेस पे ट्वेंटियथ सेंचुरी के बेस्ट ऑथर्स में से एक ऑथर कंसीडर किया जाता है और इनको इनकी राइटिंग की बेस पे दो ग्रेट अवार्ड्स मिले, जिसमें से नंबर वन अवार्ड इनको 1972 में मिला था विच इज़ एन आई प्राइज़, और सेकंड वन था 1982 जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट प्राइज़ होता है, बहुत ही सिग्निफिकेंट इसकी, that is Nobel prize in literature. जिस प्लेस से ये बिलोंग करते थे उस प्लेस का नाम है अराकटका। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट प्लेस है, क्यों? क्योंकि हम देखते हैं इसका एक नॉवल है, हमारे जो राइटर है इनका एक नॉवल है 100 इयर्स ऑफ सॉलिट्यूड, उसमें हमारे पास एक प्लेस है मैकोंडो नेम की, ठीक है। मैकोंडो नेम की जो प्लेस है वो बहुत ज़्यादा सिमिलरिटीज़ रखती है अराकटका नेम की प्लेस से। अराकटका एक स्मॉल विलेज है, एक स्मॉल टाउन है, जैसा कि मैकोंडो देखते हैं हम लोग इनके वर्क के अंदर। इसको कोलम्बियन जो रेजिडेंशियल्स थे, जो कोलंबिया के अंदर रहने वाले लोग थे, उन्होंने अराकटका को फ्री किया था, फाइंड आउट किया था और ये एक सेपरेटेड, सेपरेटेड एक आइसोलेटेड प्लेस थी, बिल्कुल मैकोंडो की तरह। जैसे कि मैकोंडो हम देखेंगे नॉवल के अंदर एक आइसोलेटेड, एक सेपरेटेड प्लेस है, उसको बुएंडिया फैमिली जोजे अर्काडो ब्यूनिया और उर्सला, इन दोनों ने मिलके उस स्टेट को, उस प्लेस को सॉरी फाइंड आउट किया था। तो there are so many similarities between किसके दरमियान में आर्कटका और साथ ही साथ मैकोंडो, जो कि हमने नॉवल के अंदर पढ़ना है। तो हम देखेंगे कि राइटर जो है रियलिस्टिक एलिमेंट्स यूज़ करते हैं अपनी राइटिंग के अंदर, मतलब जो नेचुरल सेटिंग है, जो रियलिस्टिक सेटिंग दिखाई देती है, वही सेटिंग को उठा के वो अपने नॉवल के अंदर भी यूज़ करते हैं, अपने वर्क्स के अंदर भी यूज़ करते हैं। कैसे? आर्कटका के अंदर क्या होता है, एक दफ़ा का जिक्र है, यानी कि वंस अपॉन अ टाइम क्या हुआ था, ये जगह ऐसी जगह थी जहाँ पे बहुत ज़्यादा बनाना प्लांटेशन की गई थी, ठीक है, यहाँ पे जो केले थे उनकी फसलें उगाई जाती थी और यहाँ पे रहते थे मज़दूर, यानी कि जो फसलें उगा रहे हैं वो मज़दूर थे। अब जो मज़दूर तबका था उन्होंने ये किया, उन्होंने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया। जब उन्होंने प्रोटेस्ट किया तो उसके नतीजे में क्या हुआ, काफ़ी ज़्यादा ब्लड शेड हुआ, खून हुआ काफ़ी ज़्यादा जगह जगह पे। और यही इंसिडेंट हम लोग देखने वाले हैं इस नॉवल के अंदर भी कि वहाँ पे बनाना प्लांटेशन हो रही है, उस बनाना प्लांटेशन के अंदर जो वहाँ पे वर्कर्स थे उन्होंने प्रोटेस्ट शुरू किया कि उनके राइट्स उनको दिए जाएं, और एज ए रिजल्ट क्या हुआ, उनको एक्सप्लॉइट कर दिया गया, उनकी आवाज़ को सप्रेस्ड कर दिया गया, मार्जिनलाइज कर दिया गया, उनको मार दिया गया, वहाँ पे अच्छा खासा ब्लड शेड हुआ। तो ये भी एक रियलिस्टिक इवेंट है जो कि इनकी लाइफ से, जिस प्लेस से बिलोंग करें उस प्लेस से लिंक्ड है, और ये हम लोग अगेन इनके वर्क 100 ईयर्स ऑफ सॉलिट्यूड के अंदर भी देखेंगे। और अराकटका में भी बनाना प्लांटेशन हुई कब थी? ये ऐसा हुआ था कि जो नॉर्थ अमेरिका थे उनकी स्टेट्स ने आकर बेसिकली अराकटका के अंदर यूनाइटेड फ्रूट कंपनी नेम से एक कंपनी स्टार्ट की थी, और वो जो यूनाइटेड फ्रूट कंपनी थी उनका मेन मोटो ज़्यादा से ज़्यादा बनाना प्लांटेशन करना था। तो ये जो इवेंट था, ये इवेंट कहाँ कहाँ पे हुआ? इनकी बर्थ प्लेस, बर्थ प्लेस अराकटका के अंदर हुआ था। ये उस इवेंट से इंस्पायर हुए और उन्होंने उस इवेंट को अपने वर्क 100 ईयर ऑफ सॉलिट्यूड्स के अंदर प्रेजेंट किया है। तो इसी इवेंट की बेस पे मैंने कहा था ये जो प्लेस है इनकी बर्थ प्लेस, ये एक इम्पॉर्टेंट जगह है अराकटका।
वैसे तो ये एक स्मॉल सा टाउन था, एक स्मॉल सा विलेज था लाइक मैकोंडो, और इनका ये स्मॉल से विलेज से बिलोंग करना इंडिकेट कर रहा है दैट ये बिलोंग करते थे मिडिल क्लास फैमिली से, इतने रिच नहीं थे, इनको काफ़ी ज़्यादा सफ़र करना पड़ा थ्रू आउट अपनी लाइफ में due to financial issues.
Any how जब इनकी बर्थ होती है Gabriel Garcia Marquez की, तो ड्यू टू सम ड्यूटीज़ इनके फादर को
इनकी मदर के साथ बरंकुला नेम की प्लेस पे जाना पड़ता है। जाते क्यों हैं? वो एक फार्मासिस्ट होते हैं, ठीक है? अपने फार्मासिस्ट के जो उनका कोर्स होता है वो कंप्लीट हो जाता है तो उस कोर्स को फर्दर कंटिन्यू रखने के लिए वो जाते हैं बारनकोला में। यानी कि अब इनकी मदर और इनके फादर इनके साथ नहीं हैं। तो अभी किन के पास हैं? ये बेसिकली अपने मटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स के पास होते हैं। तो इनकी जो अब ब्रिंगिंग करने वाले हुए हैं वो इनके मटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स हैं, ठीक है? और ये आठ साल तक अपने पेरेंट्स से नहीं मिलते। अब जब ये अपने मटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स के अंडर रहे हैं तो उनका इनके ऊपर ग्रेट इन्फ्लुएंस है और वही इन्फ्लुएंस हम लोग इनके राइटिंग के अंदर भी देखते हैं। जैसे कि इनकी जो ग्रैंड मदर थी उनका नाम था डोना ट्रैंकुलियाना इगुरान, ठीक है? उनके जो फादर थे ग्रैंड फादर वो एक कलोनल थे। अब हम देखते हैं जो इनका 100 इयर्स ऑफ सॉलिट्यूड है, उस वक्त के अंदर इन्होंने दो मेन करेक्टर, मतलब उसमें तो ऐसे तो कोई मेन करेक्टर नहीं है, लेकिन जो ओपनिंग पे हमारे पास फर्स्ट जनरेशन आती है उस जनरेशन के अंदर ये हम लोग को एक उर्सुला इगुरान का करेक्टर दिखाते हैं जो कि बेस कर है इनकी दादी के करेक्टर के ऊपर। और फर्दर हम उसके अंदर देखते हैं कि जब सेकंड जनरेशन आती है उसमें एक क्लोनल का करेक्टर आता है। वो क्लोनल का करेक्टर जो है वो बेस कर रहा है इनके दा सॉरी ये दादा नहीं, नाना और नानी है, मटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स हैं। नानी के ऊपर बेस कर रहा है उर्सुला इगुरान का करेक्टर और नाना के ऊपर बेस कर रहा है जो जो भी कलोनल का रोल वहाँ पे परफॉर्म करेगा उनका करेक्टर। अब जो इनकी दादी थी वो इनको सुपरस्टिशियस काइंड्स ऑफ जो है ना स्टोरी सुनाया करती थी, जो कि बेस करती थी मैजिक्स के ऊपर, सुपरस्टिशंस के ऊपर, भूत, जिन्नात, ठीक है, इस तरह की कहानियाँ सुनाया करती थी। और इनको इनकी जो दादी के नरेशन का स्टाइल था ना, अगेन नानी, मैं दादी बोल रही हूँ, गलती हो रही है, नानी है, ठीक है, जो इनकी नानी की नरेशन का स्टाइल था ना वो इनको बड़ा यूनिक लगता था, बड़ा अपीलिंग लगता था और इन्होंने वो चीज़ को अपनी माइंड के अंदर बिठा के रखा। और जब इन्होंने लिखना शुरू किया तो इन्होंने अपनी वो नानी की जो स्टाइल था, वो जो सुपरस्टिशन स्टाइल था, वो जो मैजिकल स्टाइल था, उसको लेकर चले, ठीक है। That is why जो इनका राइटिंग स्टाइल है that is known as magical realism, कि अपनी नानी से बहुत ज़्यादा इंस्पायर थे। और इनकी नानी की नरेशन का स्टाइल कुछ इस तरह से था कि जब वो कोई भूत वाली कहानियाँ सुनाया करती थी वो बिल्कुल रियलिस्टिक लगा करती थी। इवन कि ऐसी कहानी जिसकी कोई एग्जिस्टेंस भी ना हो, ऐसी चीज़ जो कि एग्जिस्ट भी ना करती हो, वो उनके बारे में भी जब बताती थी तो काफ़ी इस तरह से इस मैनर में बताती थी कि वो एक रियलिस्टिक मैनर लगता है। तो इसीलिए जब हम इनके वर्क्स पढ़ते हैं हमारे रिस्पेक्टिव राइटर के, ये उनमें रियलिस्टिक इवेंट्स को भी कोट करते हैं, इन एडिशन उनमें मैजिकल एलिमेंट्स को भी ऐड करते हैं। और ये जो दादी का ये जो नानी का इन्फ्लुएंस है ये ग्रेटली नज़र आता है इनके वर्क 100 इयर्स ऑफ सॉलिट्यूड के अंदर। एंड then बात करते हैं क्लोनल निकोलस रिकार्डो की, जो कि इनके ग्रैंडफादर हैं।
ये एक क्लोनल थे, एक कर्नल थे। ये जो Gabriel Garcia Marquez हैं, उनको डिक्शनरी से काफ़ी लेसन्स पढ़ाया करते थे, अपने साथ इनको हर जगह घुमाया फिराया करते थे, हर साल इनको अपने साथ सर्कस में लेके जाया करते थे। और ये इनके ग्रैंडफादर थे जिन्होंने फ़र्स्ट टाइम गार्शियल को क्या एक आइस बर्फ़ दिखाई थी। और वो आइस फ़र्स्ट टाइम इन्होंने कहाँ पे देखी थी? यूनाइटेड फ्रूट कंपनी में देखी थी। अभी मैं आइस का वर्ड क्यों यूज़ कर रही हूँ? क्योंकि हम जब इनका नॉवल 100 इयर्स ऑफ सॉलिट्यूड पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे कि जो लोग हैं वो हवा में उड़ते हुए कारपेट्स को देख के हैरान नहीं हो रहे, बल्कि आइस को देख के हैरान हो रहे, बर्फ़ को देख के हैरान हो रहे हैं। वो इनके लिए बर्फ़ जो है वो एक काइंड ऑफ मिरेकल है, ठीक है, एक जादू है। तो राइटर ने इस आइस वाले इवेंट को भी कोट किया हुआ है अपनी नरेशन के साथ, अपनी स्टोरी बनाकर अपने इस वर्क 100 इयर्स ऑफ सॉलिट्यूड के अंदर भी। इसके अलावा इनके ग्रैंडफादर इनको बताया करते थे कि जो एक डेड पर्सन है उसको कितना ज़्यादा बोझ उठाना पड़ता है, ब्लड शेड क्या होता है, वॉर क्या होता है और किस तरह से लोगों की डेथ होती है। ये सारे जो थे ना इवेंट्स, ये सही नरेशन इनके ग्रैंडफादर इनके साथ किया करते थे। तो क्या हुआ एज अ रिज़ल्ट, जो इनकी राइटिंग्स थी, इनके राइटिंग्स के अंदर मोस्टली हम देखते हैं कि वो चीज़ें जो कि इन्होंने अपने ग्रैंडफादर ग्रैंड मदर से लर्न की थी, वो सब कुछ इन्होंने अपनी राइटिंग के अंदर कोट किया, अपनी राइटिंग के अंदर ऐड किया। तो इसीलिए ये कहा जाता है कि इनका क्लोज एसोसिएशन है, क्लोज इम्पैक्ट है कि इनका, अ, इनके जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं इनका इनके राइटिंग के ऊपर। इन एडिशन जो इनके ग्रैंडफादर थे क्लोनन निकोलस, ये एक लिबरल थे और हम लोग इनके जो वर्क है Gabriel Garcia वर्क, मार्क्वेज, उसके अंदर लिबरल वर्सेस कंजर्वेटिव्स ये भी एक कंपैरिजन देखेंगे। इसके अलावा इनके फादर ने मींस ग्रैंडफादर ने थाउजेंड डेज ऑफ वॉर के अंदर भी पार्टिसिपेट किया था। हम ये वॉर भी इस स्टोरी के अंदर देखने वाले हैं। तो समहाउ जो इनका रिस्पेक्टिव वर्क हमने डिस्कस करना है वो क्या है, वो कहीं ना कहीं सेमी ऑटोबायोग्राफिकल वर्क भी है। एनी how इस बायोग्राफी के बाद मतलब लाइफ हिस्ट्री के बाद बात की जाए इनकी एजुकेशन की, तो इन्होंने 1940 में आर्कट आर्कट का छोड़ा और उसके बाद ये बोगोटा चले गए हमारे राइटर। वहाँ जाके इन्होंने जीजेट स्कूल में पढ़ना शुरू किया। उसके बाद इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की। ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद इन्होंने लॉ की स्टडी की। लॉ की स्टडी करने के बाद ये बोगोटा के अंदर ही एक यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ रहे थे, तो उस ड्यूरेशन में वॉर हो रही थी और वॉर की वजह से जो यूनिवर्सिटी थी उसको बंद करना पड़ा। फिर ये वहाँ से माइग्रेट कर गए। माइग्रेट करके ये कार्टागेरा नाम के प्लेस में चले गए। वहाँ से इन्होंने अपनी फर्दर एजुकेशन को कंप्लीट किया, एजुकेशन कंटिन्यू की और then इन्होंने एज अ जर्नलिज्म अपना जो था करियर वो शुरू किया। ये एक जर्नलिस्ट बन गए थे।
और डिफरेंट कॉलम्स लिखे। जब ये कॉलम्स लिख रहे थे तो उस टाइम पे इनका जो स्टाइल था वो बहुत ज़्यादा रिजिड हो चुका हुआ था, काफ़ी सख्त स्टाइल में लिख रहे थे। एनी how बात की जाए इनके वर्क्स की, जो वर्क्स इन्होंने प्रोड्यूस किए, उनके जो थीम रहे थे वो मैजिकल रियलिज्म था, पोस्ट कॉलोनियलिज्म था, पोस्ट मॉडर्निज्म था, पॉलिटिकल इंसाइट देखने को मिलता है और हिस्ट्री का एलिमेंट जो है डोमिनेंट है इनकी राइटिंग के अंदर। और फर्दर जब मैं बता रही थी आपको कि इन्होंने जब इनिशियली कॉलम्स के ऊपर काम किया तो इनकी राइटिंग बड़ी सेट्रिकल थी, बड़ी पिंजेंट थी, बड़ी रिजिड स्टाइल था इनका तब उस ड्यूरेशन में, जो कि राउंड अबाउट 1947 से 1948 का ड्यूरेशन था और 1949 का ड्यूरेशन था। यानी कि 1947 में इन्होंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया था और 1948 से 1949 के ड्यूरेशन के अंदर इन्होंने अपना as a journalist career start किया था। तब ये साथ साथ नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ कोलंबिया के अंदर पढ़ भी रहे थे और तब इन्होंने कॉलम्स लिखे थे। और जब ये कॉलम्स लिख रहे थे तब टाइम पीरियड चला था 1950 टू 52, ठीक है, 1950 से 52 तक का टाइम पीरियड चल रहा था। इन कॉलम्स के साथ साथ ही इन्होंने शॉर्ट स्टोरीज भी लिखी, नॉवेल्स भी लिखे, नोवेला भी लिखी। जो इनका फर्स्ट इंपॉर्टेंट वर्क्स था वो था लीफ स्टॉर्म, जो कि इन्होंने 1955 में पब्लिश करवाया था। Then है इनका इन इवल और, जो कि इन्होंने 1962 में वर्क पब्लिश करवाया था। लीफ स्टॉर्म इनका नोवेला था और इन इवल और इनका फर्स्ट नॉवल था। इसके बाद जो इनके अदर इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं उनमें 100 ईयर्स ऑफ सॉलिट्यूड आ जाता था, जो कि 1967 पब्लिश हुआ। Chronicle of a death of foretold जो कि 1981 में पब्लिश हुआ। Love in the time of cholera जो कि 1985 में पब्लिश हुआ। ये इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क्स मैंने स्क्रीन पर मेंशन किए हैं। इन्होंने पॉलिटिक्स के अंदर भी अपना कंट्रीब्यूशन दिया। और इनके राइटिंग स्टाइल की बात की जाए तो राइटिंग स्टाइल के बारे में ये खुद कहते हैं कि मैं हर बुक के अंदर एक different kind of style create करता हूँ, मैं डिफरेंट पाथ क्रिएट करता हूँ, जो I only respond to our way of life. कहता है जो हमारा लाइफ था, कैरेबियन लाइफ स्टाइल था, मैं सिर्फ और सिर्फ उसको रिस्पॉन्ड करता हूँ। और ये कुछ इस तरह से भी लिखते थे कि जो स्टोरी थी उसके अंदर इम्पोर्टेंट डिटेल्स या इवेंट्स जो थे वो छोड़ देते थे और रीडर पे छोड़ते थे कि अब रीडर जो है ना वो अपना पार्टिसिपेटरी रोल अदा करे in the development of story, कि रीडर आगे इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करे, रीडर यानी कि रीडर जो है वो एक्टिव रहेगा इनके वर्क्स को पढ़ते हुए। इसके अलावा रियलिज्म और मैजिकल रियलिज्म का यूज़ करते हैं। इनके थीम्स की बात की जाए तो सॉलिट्यूड का थीम नज़र आएगा। इसके अलावा हम लोग इसकी राइटिंग के अंदर जो हमारे राइटर हैं उनकी राइटिंग के अंदर death, greed, solitude, religion, decadence, independence और इसके अलावा इमेजिनेशन का थीम देखेंगे। Corruption, conflict, power and revenge का थीम देखेंगे। इम्पैक्ट ऑफ कॉलोनियलिज्म नज़र आएगा इनके अंदर कि कैसे जो कॉलोनाइजर्स थे उन्होंने इम्पैक्ट किया, असर डाला कॉलोनाइज्ड के ऊपर और उनकी जो लैंड थी उसके ऊपर। पोस्ट मॉडर्निटी नज़र आएगी, पॉलिटिकल इंसाइट नज़र आएगा, हिस्ट्री के साथ एक क्लोजली एसोसिएट नज़र आएंगे। तो एनी how हमारा आज का जो लेक्चर था अबाउट the writer complete हुआ। I hope कि आपको राइटर के जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स थे वो क्लियर हो चुके होंगे और कैसे हमारा जो रिस्पेक्टिव ऑफ हमने पढ़ना है वन हंड्रेड ईयर्स ऑफ सॉलिट्यूड वो सेमी ऑटोबायोग्राफी है वो भी नज़र आएगा हम लोगों को, वो भी मतलब वो भी क्लियर हो चुका होगा आपको कि इनके नाना और नानी का जो इनके ऊपर इम्पैक्ट था काफ़ी ज़्यादा नज़र आता है हम लोगों को इनकी राइटिंग के अंदर। Anyhow thank you so much for watching this video. फिर मिलते हैं अगली वीडियो में अगले लेक्चर के साथ। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे वन हंड्रेड ईयर्स ऑफ सॉलिट्यूड इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।